jayaprada एक भारतीय फिल्म अभिनेत्री और राजनीतिज्ञ हैं। एक वक्त था जब उन्होंने हिचकिचाते हुए एक फिल्म में सिर्फ थ्री मिनट का नृत्य प्रदर्शन किया था और उसके लिए उन्हें सिर्फ टेन रुपए का मेहनताना मिला था। इसके बाद jayaprada ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। इसी का नतीजा है कि आज वह किसी पहचान की मोहताज नहीं है। आइए इस खूबसूरत अभिनेत्री के जीवन को जरा तफसील से समझें। जन्म 3 अप्रैल 1962 को आंध्र प्रदेश के राजमंड्री में एक मध्यम वर्गीय परिवार में जन्मी jayaprada का मूल नाम ललिता रानी था। अभिनेत्री jayaprada के पिता कृष्णा तेलुगु फिल्मों फाइनेंशियर थे, तो मां नीलवाणी ने उन्हें कम उम्र में ही नृत्य और संगीत सिखाने की दिशा में कदम उठाया। 14 साल की उम्र में jayaprada ने अपने स्कूल के वार्षिक समारोह में नृत्य प्रदर्शन किया। दर्शकों में शामिल एक फिल्म निर्देशक ने jayaprada को तेलुगु फिल्म भूमिकोसम में 3 मिनट के नृत्य की पेशकश की। पहले jayaprada थोड़ी हिचकिचाईं, लेकिन परिवार के प्रोत्साहन के बाद जब इस प्रस्ताव को स्वीकार किया तो इस काम के लिए सिर्फ 10 रुपए मिले। बड़े फिल्म निर्माताओं की विशेष दर्जे की फिल्मों में बहुत सी भूमिकाएं निभाईं। सन 1976 की हिट तिकड़ी के साथ एक बड़ी स्टार बन गईं। के बालचंद्र की अंतुलेनी कथा में जया के नाटकीय कौशल को समेटा गया। जया ने शानदार नृत्य कौशल वाली एक मूक लड़की की भूमिका निभाई और सीता की शीर्षक भूमिका निभाई। jayaprada और साथी कलाकार एन टी रामाराव पर फिल्माया गया गीत आरे सुकोबोई पारे सुकुन्नानु जबरदस्त हिट हुआ। इसके बाद उन्होंने तेलुगु फिल्मों से निकलकर तमिल, मलयालम और कन्नड़ फिल्मों में भी एक्टिंग का दम दिखाया। के विश्वनाथ ने 1976 में बनी फिल्म सिरी सिरी मुव्वा का सरगम शीर्षक से हिंदी में पुनर्निर्माण किया। रातों रात स्टार बन गई jayaprada ने सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के रूप में पहली बार फिल्मफेयर में नामांकन किया, लेकिन हिंदी नहीं बोल पाने की वजह से इस कामयाबी को भुनाने में नाकाम रही। इसके 3 साल बाद निर्देशक के विश्वनाथ ने हिट फिल्म कामचोर के जरिए हिंदी फिल्मों में दोबारा एंट्री दिलाई तो वह पहली बार धारा प्रवाह हिंदी बोलती नजर आई। अब वह लगातार हिंदी फिल्मों में काम करने में सक्षम बनी और प्रकाश मेहरा की फिल्म शराबी 1984 में अमिताभ बच्चन की प्रेमिका के रूप में और के विश्वनाथ की संजोग 1985 में अपनी चुनौतीपूर्ण दोहरी भूमिका के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के रूप में दो और फिल्मफेयर नामांकन अर्जित किए। अमिताभ बच्चन और जितेंद्र के साथ सफल जोड़ी बना चुकी jayaprada ने उस वक्त की प्रतिद्वंद्वी श्रीदेवी के साथ भी लगभग एक दर्जन फिल्मों में अभिनय किया है। 2002 में उन्होंने फिल्म आधार में एक अतिथि भूमिका के जरिए मराठी फिल्म उद्योग में कदम रखा। अब तक उन्होंने 7 भाषाओं में काम किया है और 300 फिल्मों में। जहां तक निजी जीवन की बात है, jayaprada ने 1986 में पहले से विवाहित निर्माता श्रीकांत नाहटा से शादी की। इस शादी ने कई विवादों को जन्म दिया, खासकर इसलिए कि नाहटा ने चंद्रा को तलाक नहीं दिया और jayaprada से शादी करने के बाद भी बच्चे पैदा किए।
jayaprada और श्रीकांत के कोई बच्चे नहीं हैं। चेन्नई में jayaprada थिएटर की मालकिन हैं। वहीं सन 1994 में उनके पूर्व साथी अभिनेता एन टी रामराव उन्हें तेलुगु देशम पार्टी के जरिए राजनीति में ले आए। बाद में जया रामराव से नाता तोड़ पार्टी के चंद्रबाबू नायडू वाले गुट में शामिल हो गईं। 1996 में उन्हें आंध्र प्रदेश का प्रतिनिधित्व करने के लिए राज्यसभा में मनोनीत किया गया। चंद्रबाबू नायडू के साथ मतभेदों के कारण तेलुगु देशम पार्टी को छोड़ समाजवादी पार्टी में शामिल हो गईं। 2004 के आम चुनावों में रामपुर संसदीय निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव जीती। 2019 में लोकसभा चुनाव से पहले jayaprada भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गई।